यह लैंड रूपर आ गया तो भाई साब आ गया हम देखो भाई डिफेंडर कॉंग्राचुलेशन सर थैंक्यू एक तो आप कानपूर से आये तना जली अलीम नेको बड़ा मतलब बहुती स्वीट जेस्टर भाई थैंक्यू अब नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में तो आज मैं आपके एक व्लॉग डाइब का वीडियो लेके आगया हूं पहले हम सतीस बाइस मिले थे उसका एक व्लॉग डाला था अभी हमें सड़न कुछ काम आ गया है लखनव जाना है किसी की स्टोरी देखी और किसी के मतलब बोला गया है कि भाई सोरो भाई आजो तुम भी मज़ा आएगा तो बस हम वहीं जा रहा है लखनो तो पहुंचते हैं भाई सारी चीज़ा बताएंगे तो अभी क्या होगे हमारे साथ एक दिक्कत हो गई है कि हमारा जो पेटियम का है और मुझे नहीं लग रहा है मैं टाइम पर पहुंच पहुंगा हाला कि देखते हैं जैसा भी होता है कोशिश पूरी है टाइम से पहुंचने की तो अभी बस यहां देखो यह देखो टोल टैक्स पर कड़ा हूं मैं यह टोल टैक्स है ठीक है तो अब बस यह हो जाए अब लोग जा रहे हैं रनिया पहुंच गया है और अभी आप लोग को यह लग रहा होगा कि मैं अचनक से लखनौ क्यू जा रहा हूं और भाई मैं यहां कहां था जहां से लखनौ जा रहा हूं तो मैं अकबर पुर आया हुआ था और मेरा जो गर्मिक फंक्शन था कुआ पूजन वाला वो था तो वो फंक्शन हो गया है उसका भी बाई प्रॉपर व्लॉग आएगा ठीक है और वो भी आपको देखने को मिलेगा लेकिन बस यह है कि आप भी हमें लखनों कुछ अजयन काम से जाना है तो बस पहुंचते हैं थोड़ा सा मज़े करेंगे आस्ट में दिखाएंगे तो यह देखो भाई साब आगे ही क्या माहल है वाई यह है हम लोग रनिया में तो यार दोस्तो इसे कईते हैं सुख को ड्राइवर सीट कैसे रिक्लाइन होकर बैटना और बगल में तुभारा दोस्त बेवकूफों को तेरा गाड़ी चलाए वाई क्या जिद आगे बास बास मगल में दा ट्राफिक पूरा तो बस बैंड बजी पॉड़ी है वाई पहुंच जाते हैं लोग पस पांच शिद दस मिनट में पहुंच जाते हैं अगर यह जाम नहीं मिलता तो हुआ हुआ है जहां पहुंचना था हम लोग पहुंच चुके हैं यह लैंड रूपर आ गया अधित्य वाई उदर खड़े तो है तो भाई साब आ गया हैं देखो भाई डिफेंडर और अभी आप लेके जा रहे हैं उसके सारे पेपर के यहां जी कोई रोकिंगा नहीं वैसे अगर इनके सब्सक्राइब तो दोस्तों यहीं आना था आज सतीज भाई कार की डिलिवरी थी तो यार लेकिन थोड़ा सा जैसा कि मैंने तोड़ा सा वीड़ा बनाया अभी चलना है कुम्ति नगर अब आधा रही है लिए बास छोटा सा व्लॉग ने राला है अचा अरे आप वाईरल कैसा नहीं तो देख लो भाई लो इफ अंडर में बैटे के हम तो अगली गारी देखते हैं अपने को बचाना ह नई गाडिया बचा की चलाना है बात नई कि नहीं है भी थारो दा नुम्हे रुपता थोडी हम शारती है यहारते मैं धक्ते है लगारी की नुकसान अपना ही जाता होगा है जितना उसकी गारी का दा होगा दो रही तर भी तर जाटा है वीड़ायर इस जाना तो बातारी वहां नहीं खड़े हो पाई है, आठाड़ पाना उपनी है, आठाड़ पाना उपनी है, कॉंग्राचिलेशन सर, थैंक्यू एक तो आप कानपूर से आए इतना जली है लीमने को बड़ा मतलब बहुती स्वीट जस्टर भाई, थैंक्यू वाई लोग देखो भाई, फाइनली, सुपीछ सर की गाड़ी, वेवेगो डिलीवर हो गई है, ये खड़ी है डिफेंडर, वो बैठर सभी दी अंदर, तो मजा आगे है बाहूल, इकड़म गाड़ी जो देख रहो तायर बाया, इकड़म बबाल, ये खड़ी दिफेंडर, य मैं यह वीडियो बना रहा हूँ, ये वाई साब फोटो शूट चला है, तो वाई फाइनली, सब कुछ रएड़ी है, आप सथीज भाई जा रहे हैं, देवरिया, मैं भी अपने मननत जाओंगा, ये रही डिफेंडर, सफारी आगे थार, वाई मिल लिया है, सथीज भाई से तो अब हम लोग निकलते हैं मननत, क्योंकि हम लोग रुकेंगे, और बागी सब लोग जा रहे हैं देवरिया, और मेरा देवरिया जने का कोई प्लान नहीं है, तो दोस्तों कल मैं रात को घर वापस आगया था, मतलब अपने फ्लाट आ गया था, क्योंकि सतीज भाई को द वरिया निकलना था क्योंकि फामली आई थी पहले यहीं पाटी वाटी का प्लान था लेकिन फिर उसके बाद बोले कि अभी मतलब उनको घर जाना रहेगा उनके पापा लोगों ने बोला कि अभी घर चलते हैं सो हम लोग फिर फ्लाट आ गये थे और हम लोगों ने खाना वाना खाया नींद बहुत तेज आ रही थी तो हम लोग सो गये थे इसलिए मैं कल रात को यह व्लॉग मतलब एंड नहीं कर पाया तो चलो आज के बस वीडियो में इतना आई ही बस यही एक्साइटमेंट था कि मैं सथीस भाई से मिलने वाला था और उनके डिफंडर की डिलिवरी में मुझे इन्वाइट करा तो यह काफी आची बात थी मैंने लिए चलो ठीक है बाबाए